नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है हमारी इस यूटूब चैनल दा अर्केपी चतिसगर में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको चतिसगरी फिल्म इंडस्टी के पाच बेस्ट कोमेडियन के बारे में बताने जा रहा हूँ तो चले दोस्ती वीडियो फूरू करते हैं तो दोस्तों पाचवे नमबर पर आता है रामी आदो रामी आदो को तो आप सभी लोग जानते ही होंगे क्योंकि रामी आदो चतिसगरी फिल्म के सबसे बड़े हुए कलाकारों में सुमार किये जाते हैं और लोग इसकी सांदर कोमेडी को देखकर हफिरोप नहीं पाते अज रामी आदो भले ही बहुत बड़े कलाकार बन चुके हैं लेकिन उन्हें यहां तक पूछने के लिए बहुत संगर्स करना पर रहा है तो दोस्तो चौथे नमबर पर आता है दूजे निसाद अब इस बात में कोई सक नहीं है कि दूजे निसाद 36 गर में महान हास से कलाकार हैं और वे अपने केरियर में ऐसे ऐसे भूमी का निभा चुके हैं जो लोगों के जहान में आज भी ताजा हैं दोफ तो इनकी सबसे ज़्यादा प्रफिद्ध कॉमेडी लपढ़ा नमबर डेर से सुरू हुई और इस फिल्म के आने के बाद एक जबरजास तहास्या के रूप में जाना जाने लगा तो दोस्तो दिफरे नमबर पर आता है संतोफ निफाद संतोफ निफाद जिन है 36 गरी फिल्म में बुझकू के नाम से जाना जाता है और ये अपने जर्माने का बेहतरिन कोमेडियन है और उनके कोमेडी काने कहूनार इतना बढ़िया है कि लोग हस असकिलोट जब संतोफ अनिफाद की फिल्म आती थी तो लोग उसे बुझकू कहते थे तो दोफ्तो दुफरे नमबर पर आता है हेमलाल कोसल दोस्तो चतिसगरी फिल्म को पफंद करने वाला फैयात ही कोई ऐसा होगा जो हेमलाल कोसल को नहीं जानता होगा और उन्हीं लाजवाब भूमिका के कार छतिसगरी फिल्म जगद में सबसे बड़ी कोमेडियन में सुमार्य किया जाता है और फिर पिकॉमैडी के लिए ही नहीं बलकि वे अपने साली फिल्म के लिए जिन्होंने चतिसगरी फिल्म के साथ वह बस्पूरी Chuckी में भी अपने योग दान दिया है तो दोस्तो पहले न च्रिठ गई फिल्म में जो योगदान की उन्होंने दिया है सायद और कोई नहीं दे सकता इसके साथ ही 36 फिल्म के कोमेडियन के सबसे ज्यादा उम्रवाले कोमेडियन तो यह थी दोस्तों 36 गर के पाज बेस्ट कोमेडियान दोस्तों वीडियो पफन आया हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिए शेर कर दिजिए और हमारी सेनल को सब्सक्राइब कर दिजिए